नमस्कार साथियों, आप सभी का MKG nursing study point में स्वागत है। आज फिर लेकर के आए हुए हैं basic and most important MCQ, जो कि राम मनोहर लोहिया के साथ साथ जितने भी नर्सिंग एग्जाम होने हैं, और अब तो SGPGI Lucknow में भी भर्ती जो है निकाल दी गई हैं, तो इन सब एग्जाम में बहुत ही अहम रोल अदा करने वाले बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आप लोगों के सामने हैं। आज का पहला question, position used while inserting NG tube. जब एनजी ट्यूब इंसर्ट की जाती है उस टाइम पर कौन सी position? Option A supine, option B high Fowler's, option C low Fowler, option D side line. जब आप एनजी ट्यूब इंसर्ट करने जाते हैं तो उस टाइम पेशेंट की क्या पोजीशन होनी चाहिए ये पूछा है इसमें। तो सुपाइन तो आप लोग समझ रहे हैं कि बिल्कुल सीधा लेटा दिया जाए, नहीं। हाई फाउलर इस तरीके से बैठा दिया जाए, लो फाउलर यानी कि बिल्कुल ऐसे इस तरीके से थोड़ा उठा थोड़ा और इसमें पूरा ये ऐसे बैठा हुआ, और साइड लाइन यानी कि एक तरफ करवट करके। तो इसमें ये पूछा गया है कि जब आप, अ, एनजी ट्यूब, अ, नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब को इंसर्ट कर रहे हैं उस टाइम क्या पोजीशन, तो इसमें correct answer, answer B high Fowler position पर जो है एनजी ट्यूब इंसर्ट करते हैं। अगला question, identify the cause of gastritis among the following. Gastritis के काज जो हैं क्या हैं? Option, option A over use of aspirin, क्या एस्पिरिन के ओवर यूज से गैस्ट्राइटिस होता है? B excessive alcohol intake, option C infection by H pylori, option D all of the above. तो gastritis inflammation in lining of stomach, जब स्टमक की लाइनिंग में जो है, अ, इन्फेक्ट, इन्फ्लेमेशन होता है उस कंडीशन को गैस्ट्राइटिस, तो वो ओवर एस्पिरिन की यूज से, नॉन स्टेरॉयडल की यूज से, अगर, अ, मोर अमाउंट में अल्कोहल इंटेक किया जा रहा है या एच पाइलोराई का किसी को इन्फेक्शन है, तो ये तीनों कंडीशन में जो है गैस्ट्राइटिस हो जाती है। तो इस हिसाब से ऑप्शन डी is correct. अगला question, pre procedure preparation for sigmoidoscopy. Pre preparation किसके लिए? सिग्मोइडोस्कोपी जब होगी, जैसे इंडोस्कोपी के कई प्रकार से, जैसे colonoscopy, sigmoidoscopy, up-, upper GI scopy, तो इस तरीके से जब सिग्मोइडोस्कोपी की जा रही है उस टाइम पर प्रोसीजर के पहले क्या तैयारी करेंगे? ऑप्शन ए एनपीओ, क्या उसको नील पर ओरल बिल्कुल आ, बिना खाए पिए रखेंगे। Option B enema before the procedure, क्या भी उस प्रोसीजर करने के पहले एनिमा लगाएंगे। Option C insertion of NG tube, क्या नेजोगैस्ट्रिक ट्यूब पहले इंसर्ट करेंगे। Option D ask about iodine allergy, या उससे हम पूछेंगे कि भाई आपको क्या आयोडीन की एलर्जी तो नहीं है। तो ये तो बिल्कुल अलग कट गया क्वेश्चन। आंसर जो है ऑप्शन डी जो है बिल्कुल आप हटा दीजिए, इस तरीके के अनावश्यक क्वेश्चन मरीज से नहीं। अगला है इंसर्शन ऑफ एनजी ट्यूब, जब सिग्मोइडो होने जा रहे तो एनजी ट्यूब का कोई विशेष रोल नहीं होता है। नील पर ओरल ये रहेगा, लेकिन प्री प्रोसीजर उसके जस्ट पहले आप क्या करोगे, तो option enema before the procedure, procedure करने के पहले आपको एनिमा लगाना होगा, ऑप्शन बी। अगला question, which of the following is an manifestation of pyloric stenosis. Pyloric stenosis जब है उस टाइम का जो मैनिफेस्टेशन है क्या, यानी कि लक्षण देखने को मिलेंगे। तो ऑप्शन देखते हैं, option A tenesmus, option B projectile vomiting, option C steatorrhoea, option D regurgitation. Regurgitation नहीं होगा, स्टेटोरिया नहीं होगा, टिनेस्मस नहीं होगा, ऑप्शन बी। कई बार पूछा हुआ क्वेश्चन है, रिपीटेड है। आप लोगों को ऐसे क्वेश्चन को बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए कि हाँ पाइलोरिक स्टेनोसिस में प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग, या इसी को उल्टा करके पूछ लेगा कि पाइलोरी प्रोजेक्टाइल वॉमिटिंग जो है किस कंडीशन में पाई जाती है, तो इसको आप याद रखिए। अगला question, one of the major cause for cirrhosis of liver. Liver cirrhosis जिस पेशेंट में होता है उसका क्या कारण, मेजर काज क्या होता है? Option A alcohol abuse, option B drug abuse, option C smoking, option D hepatitis A. इसका जब फैटी लीवर सिंड्रोम होता है वो मोर अमाउंट और ज़्यादा लंबे समय तक अल्कोहल के इंटेक से, यानी कि अल्कोहल एब्यूज से जो है लिवर सिरोसिस कंडीशन देखने को मिलती है। तो इसमें ऑप्शन ए। अगला question, length of male urethra, बहुत छोटा क्वेश्चन है लेकिन इस प्रकार से भी आते हैं। तो length of male urethra, male urethra की length option A four centimetre, option B ten centimetre, option C fifteen centimetre, option D twenty centimetre. Four centimetre पुरुष में तो नहीं हो सकती, फीमेल में होती है।
टेन सेंटीमीटर कोई एबनॉर्मल में चला जाएगा, अगर फिफ्टीन ये भी नहीं होगा, ट्वेंटी, ट्वेंटी सेंटीमीटर ये मेल में होती है। तो ऑप्शन डी बहुत छोटा है। इस तरीके को आपके क्वेश्चन जो है याद रखने हैं। अगला question, early sign of renal carcinoma. Renal carcinoma condition में सबसे पहले कौन सा लक्षण दिखता है? Dysuria, flank pain, pyuria and haematuria. क्या पेनफुल यूरिन पास आउट हो रहा है, या फ्लैंक पेन हो रहा है, या पायूरिया हो रहा है, या हिमेच्यूरिया? तो रीनल कार्सिनोमा जब होता है उस कंडीशन में हिमेच्यूरिया देखने को मिलती है। इसमें क्या यूरिन में जो है ब्लड साथ में आता है, यूरिन के साथ ब्लड आता है, उस कंडीशन को हिमेच्यूरिया। और ये कंडीशन जब रीनल कार्सिनोमा होता है उस कंडीशन में देखने को मिलती है। इस हिसाब से ऑप्शन डी करेक्ट। अगला question, amount of blood filtered in renal capsule. Amount of blood filter in renal capsule per minute, यहाँ पर क्वेश्चन का आंसर है पर मिनट is known as. एक मिनट में जो रीनल कैप्सूल ब्लड को फिल्टर करता है उसको क्या कहते हैं? Option A G F R, G F R glomerular, glomerular filtration rate, option B urine पर, per minute, option C tidal volume, option D blood flow per minute. तो इसका, अ, answer A, A correct, glomerular filtration rate जो है ये इसके कई सारे क्वेश्चन होते हैं तो उनको आप लोगों को क्लियर करना होगा। अगला question, diabetes insipidus is caused by deficiency of. जो डायबिटीज इंसिपिडस है वो किसकी कमी से होता है? Option A ADH antidiuretics hormone, option B insulin, option C glucagon, option D renin. तो आप ये डायबिटीज इंसिपिडस जो है एंटी डायूरेटिक्स हार्मोन्स की डिफिशियंसी से होता है, ऑप्शन ए करेक्ट। अगला question, most common injury in blunt abdominal trauma. क्या पूछा गया है? मोस्ट कॉमन इंजरी वो कौन सी है जो ब्लंट एब्डोमिनल ट्रॉमा यानी कि अचानक पेट में, अ, धक्का लग जाए या प्रेशर लग जाए, उस टाइम पर सबसे कॉमन इंजरी कौन सी है कि हो जाती है? Option A kidney, option B liver, option C bladder, option D spleen.
तो इसमें किडनी में भी नहीं प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा उसमें नहीं होती, लीवर में भी उतनी ज़्यादा नहीं होती, ब्लैडर में भी, लेकिन स्प्लिन, स्प्लिन में जो है सबसे ज़्यादा इंजरी होती है। तो ऑप्शन डी। ये मैंने कोशिश की आप लोगों को दस क्वेश्चन उस तरीके के पहुँचे जो आप लोगों को लाभ पहुँचा सकें, आपका समय ना ख़राब हो। सबसे कीमती अगर कोई चीज़ है तो समय है। कम समय में मैं वो आपको देने की कोशिश करता हूँ कि आप कहीं भी कुछ पढ़ रहे हैं, पढ़ते रहिए उसको, और ये दस मिनट आप ये सोच करके दीजिए कि आप दस मिनट दे दिए, लेकिन ये दस मिनट आपके बहुत लाभदायक होंगे, बहुत आपके जो भी परीक्षाएं होंगी उसमें आप याद करेंगे, हाँ ये मैंने क्वेश्चन यहाँ पर सुना था या इसमें प्रैक्टिस में देखा था। तो आप लोग वही जो मैं तरीका आप लोगों के जीवन में उतारना चाहता हूँ, आप लोगों की प्रैक्टिस में लाना चाहता हूँ, उसको अपना करके अपने को आप लोग इवैल्यूएट करिए और अपने को देखिए कितनी अभी और मेहनत की ज़रूरत है। और भर्तियों की भरमार है और फिर भी हमारे देश में युवा रोज बेरोज़गार हैं। तो इस तरीके से अगर आपको वीडियो जो है लाभ पहुंचा रही है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में मैं बार-बार इस बात को बोलता हूँ, सच्ची खुशी, सच्चा सफल होने का रुतबा तभी होगा जब आपके मित्र भी साथ में सफल होकर के होंगे। इसलिए अपने मित्रों को भी शेयर करें। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks to everyone.